Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. आज मैं फिर से आ गई हूँ न्यू टॉपिक के साथ में। आज का टॉपिक जो है वो ये है कि third party जो है वो क्या कर रही है। हमने टॉपिक जो सोचा है कि आज third party के बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि third party क्या कर रही है, ठीक है। तो मेरे जितने व्यूवर्स हैं उनको दिल से thank you, दिल से thank you. आप मेरा वेट कर रहे थे उसके लिए भी दी बहुत दिल से thank you, ठीक है। मैं थोड़ा लेट हो गई, थोड़ा प्रॉब्लम आ गई थी चैनल की, ओके। और आपका सपोर्ट करने के लिए दिल से thank you. जो लोग मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, अगर वीडियो पसंद आता है तो शेयर भी कर दीजिए, ओके। चलिए तो हम देखेंगे कि जो मेरे प्यारे प्यारे से व्यूवर्स हैं उनके जो पार्टनर हैं जो third party में फंसे हुए हैं या जिनकी लाइफ में कोई third party है, ठीक है, हो सकता है एक्स हो, गर्लफ्रेंड हो या फिर कोई फैमिली इशू वाला कोई third party इशू रहा हो, तो हम उनके बारे में भी देखेंगे कि वो क्या कर रहे हैं अभी इस फ़िलहाल इस समय उनके माइंड में क्या चल रहा है, क्या सिचुएशन उनके अंदर है और कौन सी चीज़ें उनके अंदर हो रही है। ये सारी चीज़ों के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो आपकी लाइफ में third party है वो अभी क्या कर रही है और क्या करने वाली है, ठीक है। टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। चलिए ठीक है, देखते हैं क्या आया है। सबसे पहला कार्ड हर्मिट, यहाँ पर ये है एस ऑफ कप्स। चलिए हायरोफेंट का कार्ड है, five of swords, my god, ten of swords, ten of wands. आज सब उल्टे कार्ड्स क्यों निकल रहे हैं पता नहीं। Death, tower, five of cups, nine of swords, five of pentacles. भाई यहाँ तो ऐसा लग रहा है मुझे कि जो third party है वो कुछ ऐसा कांड करने वाली है कि आपके आँखों से आँसू निकलने वाला है। क्यों? क्योंकि आपके पार्टनर की जो सिचुएशन होने वाली है ना, आप सोच नहीं पाएँगे कि उनकी क्या सिचुएशन है, ठीक है। बहुत बुरा कांड करने वाली है जो third party है, मुझे लग रहा है। देख लो अपनी आंख से कि क्या कांड करने वाली है। चलिए हम डिटेल्स में जानेंगे, लेकिन अभी तो फ़िलहाल मुझे जो दिख रहा है ठीक है, हम इमेजेस भी देखेंगे कि क्या है। देखिए, सबसे पहले तो जो मेरे प्यारे प्यारे व्यूअर्स हैं, जो लोग ये जानना चाहते हैं कि थर्ड पार्टी अभी क्या करना चाह रही है, क्या कर रही है, तो मैं आपको बता दूँ, यहाँ की सिचुएशन से तो मुझे ऐसा लग रहा है, आप लोग खुद देख सकते हैं, देख लो अपनी आँखों से कि क्या कांड कर रही है थर्ड पार्टी। सबसे पहले तो थर्ड पार्टी बिल्कुल निडर होकर, पहले तो उसे थोड़ा बहुत डर लगता था ना, अभी वो क्या कर रही है कि उसको उसके दिमाग से डर नाम की चीज़ जो थी ना वो बिल्कुल हट सी गई है। कहीं ना कहीं उसके दिमाग में क्या चल रहा है, मुझे तो बस इनके पैसे को उड़ाना है, इनके फाइनेंशियल को डिस्टर्ब करना है। तो जो आपकी थर्ड पार्टी है वो आपके पार्टनर के पैसे रुपए सब पर क्या कर रही है, दिल खोल के खर्चा कर रही है। कभी शॉपिंग कर रही है, कभी कोई चीज़ें खरीद रही है, मार्केट जा रही है, इस तरह से मतलब पूरी शॉपिंग पे या अपनी ज्वेलरीज वगैरह पे, ब्यूटी पार्लर पे, इस तरह पर ये क्या कर रही है, अपना पैसा पूरी तरह से लुटा रही है। आपके पार्टनर जो हैं वो बेचारे मेहनत करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, पर उनको कोई रिस्पॉन्स नहीं दे रही है। सबसे पहले तो आपके पार्टनर की जो हालत है वो इस तरह की हो गई है, बर्डन फील कर रहे हैं। आपके जो पार्टनर है ना पूरी तरह से बर्बाद हो गए, इतना ज़्यादा बर्डन, इतना ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं। देखिए यहाँ पर नाइन ऑफ सोर्ड्स है, ये पर्सन फाइनेंशियल को लेके, अपने वर्क को लेके, बिजनेस को लेके इतना ज़्यादा परेशान हो रहा है, इतना ज़्यादा कि इसको समझ में नहीं आ रहा कि ये क्या करे। और जो थर्ड पार्टी है आपके पार्टनर के लिए कुछ ना कुछ प्लानिंग कर रही है, ऐसा चाह रही है कि वो बर्बाद हो जाए, कहीं ना कहीं उसकी बर्बादी चाह रही है, टावर लाना चाह रही है, उसको कुछ ऐसा चाहिए क्योंकि वो खुश नहीं है। ठीक है, आपके पार्टनर से भी खुश नहीं है थर्ड पार्टी। थर्ड जो आपका पार्टनर था वो आपको खुशी नहीं दे पाया, पर थर्ड पार्टी जो है वो आपके पार्टनर के साथ में बिल्कुल खुश नहीं है। उनकी लाइफ में एक ऐसा टावर चल रहा है, ऐसा टावर चल रहा है कि जिसका कोई मतलब आपके पार्टनर जो है ना डेथ वाली स्थिति में आ गए हैं। यहाँ देखिए डेथ वाली स्थिति में आ गए हैं। ये पर्सन जो है ना जीने के काबिल रहा ना मरने के काबिल। इसकी जो सिचुएशन है यहाँ देखिए आप, फोर ऑफ सोर्ड्स है, हाँ फाइव ऑफ सोर्ड्स है, टेन ऑफ सोर्ड्स है, बट यहाँ लास्ट कार्ड भी नाइन ऑफ सोर्ड्स। इतने कार्ड, इतने खंजर घोप रही है ये, कुछ ना कुछ ऐसी प्लानिंग कर रही है। क्या कर रही है? काफ़ी लोगों के यहाँ तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो लेडी है इनका फाइनेंशियल मतलब क्या बोलना चाहिए, चुरा चुरा के बोल सकते हैं या फिर छुपा के अपना बैंक बैलेंस बढ़ा रही है। ठीक है, अपना बैंक बैलेंस बढ़ाने की कोशिश कर रही है। शायद इसके दिमाग में कुछ ऐसा चल रहा है कि वो आपके पार्टनर को रास्ते पे लाना चाहती है, वो अपने पे डिपेंडेंट रखना चाहती है कि आपका जो पार्टनर है वो उसके ऊपर डिपेंड हो जाए। तो ये थर्ड पार्टी पूरा पूरा प्लानिंग कर रही है, इस तरह के कांड कर रही है कि ये पर्सन जो है ना, देखिए इस पर्सन का बैलेंस बिगड़ गया। सबसे पहले तो इस पर्सन ने जितना बैलेंस बनाया था, जितना मनी इनने जमा किया था, जितना इज्जत जो कुछ इन्होंने जमा किया था ना, वो धीरे धीरे कम होता जा रहा है। सब कुछ इनका बर्बाद होता दिख रहा है। पूरी तरह से इनके ऊपर इस लेडी ने बर्डन बर्डन डाल दिया है, बहुत ज़्यादा बर्डन। ये पर्सन थक गए हैं अपनी लाइफ से, इतना ज़्यादा हर्मिट मोड पर चले गए ये पर्सन, इनको कुछ नहीं समझ में आ रहा है। इनके दिल में प्यार नाम की जो चीज़ होती है ना, देखिए यहाँ एस ऑफ कप्स है, एस ऑफ कप्स के नीचे क्या दिख रहा है आपको, टावर। तो इनके दिल में जो एस ऑफ कप्स था ना, वो बदल के क्या हो गया, टावर। सिर्फ नेगेटिव एनर्जी, नेगेटिव बातें, नेगेटिव ही, नेगेटिविटी के अलावा इनके माइंड में कुछ भी नहीं चल रहा। प्यार नाम की चीज़ जो थी जिनकी ज़िंदगी से, वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो गई है। देखिए ये सैड इतने हो गए, फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है। ये पर्सन इतने ज़्यादा सैड हो गए हैं, इतना ज़्यादा स्ट्रगल करते करते इनने हैप्पीनेस की तरफ से मुंह मोड़ लिया है। खुशियां इनके पास से बिल्कुल छिन सी गई है। जिस तरह से इस पर्सन ने third party के पास जाकर आपकी खुशियां छीनी थी, आपका प्यार छीना था, आपका विश्वास तोड़ा था, वही चीज़ें आज इस पर्सन को दोबारा रिटर्न मिल रही है। और third party तो बढ़िया तरीके से कांड करती चली जा रही है। आपके पर्सन जो हैं डेथ वाली स्थिति में आ गए हैं। ये सोच रहे हैं कि मैं कैसे कैसे इन सब सिचुएशन से बाहर निकलूं, पर ये निकलने की कोशिश तो करते हैं, पर क्या होता है, ये जो टावर है ना, इन्होंने खुद ने खड़ा करा है, ठीक है। यहाँ पर जो नेगेटिव टावर दिख रहा है आपको, ये टावर जो है इस इंसान ने खुद ने खड़ा करा है। तो ये अब अपनी नज़रों से इतने ज़्यादा नीचे गिर गए हैं कि इन्हें समझ में नहीं आ रहा कि ये इस सिचुएशन से किस तरह से बाहर निकलें। इनके पूरे माइंड में ये चल रहा है कि मैं कैसे इस सिचुएशन से बाहर निकलूँ, क्या करूँ। इतना स्ट्रगल कर रहे हैं ये पर्सन, इतना स्ट्रगल कर रहे हैं अपनी लाइफ में। कभी-कभी तो ये पर्सन उस लेडी का ईगो देख के, ठीक है, वो लेडी जो है ना, उसका ईगो देख के ये पर्सन बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं। कभी-कभी ये सोचते हैं कि यार मैं क्या करूं, किस सिचुएशन में फंस गया हूं। तो ये लेडी जो है third party, इनको पूरे के पूरे फाइव ऑफ सोर्ड्स, सोच लीजिए किस स्थिति में लेके आ गई है। ये पर्सन जो है बहुत तकलीफ, बहुत रोता हुआ दिख रहा है मुझे ये पर्सन, पर फिर भी इसको अकल नहीं आ रही है। इसने एक बार भी नहीं सोचा कि नहीं मैं अपने पर्सन को कॉल कर लूँ, बात कर लूँ, मैंने उनको क्यों छोड़ा, है ना। ये पर्सन बिल्कुल भी एक पल को भी ये नहीं सोच रहे कि मेरे से गलती हुई है। अभी भी ये पर्सन जो है अपने ईगो में, कहीं ना कहीं कुछ लोगों के पर्सन मुझे अभी भी दिख रहा है वो अपने ईगो में है, ठीक है। इतना सब कुछ इनके साथ में हो गया है, पर ये पर्सन अपने ईगो को नहीं छोड़ पा रहे हैं। देखिए इनका बैलेंस चला गया, इनका मनी चला गया, इनको स्ट्रगल करना पड़ रहा है, खुशियाँ इनके पास से चली गई है, सब कुछ। मतलब बेचारा एक हर्मिट जो होता है ना, हर्मिट का कार्ड है यहाँ पर, ये एक लैंप लेके, सिर्फ एक लैंप की रोशनी लेके फिर भी आगे बढ़ रहे हैं, कुछ अच्छा हो जाएगा third party के साथ, कुछ अच्छा हो जाएगा। इस इंसान को अभी भी अकल नहीं आई कि ये third party जो है वो इसको पूरी तरह से यूज़ कर रही है, इसके साथ में कांड पे कांड किए जा रही है, ऐसी सिचुएशन ला रही है कि कल को ये third party जो है ना इस पर्सन को भगा भी सकती है। देखिए हम इस पे भी रिपीट वीडियोस देखेंगे कि क्या वो वाकई में भगाना चाहती है, तो मैं इस पे, इस टॉपिक पे भी वीडियो लाऊँगी। लेकिन अभी मुझे सिचुएशन ऐसे ही दिख रही है कि वो जो ये प्लानिंग कर रही है ना, जो सारी सिचुएशन उसने क्रिएट की है, आपके पार्टनर का जो फाइनेंशियल वो अपनी तरफ इकट्ठा कर रही है, अपने बैंक में जो जमा कर रही है, आपके पार्टनर से वो सारी खुशियाँ जो छीन रही है, कहीं ना कहीं इस third party के माइंड में कुछ ऐसा चल रहा है कि वो बहुत ज़्यादा सोच रही है, बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है उसके माइंड में बहुत ज़्यादा चल रहा है कि वो आपके पार्टनर को बर्बाद कर दे। ताकि ये क्यों कर रही है, क्यों? क्योंकि ये चाहती है कि वो पार्टनर आप पर डिपेंड रहे। चलिए हम कुछ अदर डेक से भी देखते हैं। चलिए देखते हैं अदर डेक से कि क्या वो वाकई में आपके पार्टनर को दर्द देना चाह रही है, क्या किसी चीज़ का गुस्सा निकाल रही है। तो प्लीज़ यूनिवर्स बताइए, प्लीज़ यूनिवर्स बताइए, गाइड कीजिए कि मेरे जो व्यूवर्स हैं उनको, उनके पार्टनर को third party किस लिए हर्ट कर रही है, क्या चाहती है। ओके, ये थ्री कार्ड्स इतने सारे हैं, मैं थ्री कार्ड्स रख लेती हूँ, वन टू ये टेन, ठीक है। तो एक कार्ड्स और ले लेते हैं हम, ठीक है। चलिए इनको देख लेते हैं कि वो जो third party है, ठीक है, बॉटम की एनर्जी देख लीजिए यहाँ पर एस ऑफ कप्स, ठीक है, एस ऑफ हार्ट्स का कार्ड है। तो यहाँ मुझे लग रहा है कि ये इसी चीज़ को लेकर इनके दिल को ठेस पहुंचाना चाहती है, इनके दिल से आपका प्यार मिटाना चाहती है। कहीं ना कहीं जो third party है टेन ऑफ कप से शादी, शादी तुड़वाना चाहती है। वो नहीं चाहती है third party कि ये पर्सन रिपीट आपकी तरफ आए या आपके पास आकर ठहरे। तो ये बहुत ज़्यादा देखिए three of swords, three of swords की एनर्जी आई है, three of spades and seven of spades and ten of spade. मुझे यहाँ क्लियर दिख रहा है कि ये जो third party है आपके पार्टनर को पूरा का पूरा किसी तीसरे पर्सन के साथ मिलकर ये शातिर आ, मतलब शातिर दिमाग दौड़ा रही है। इस third party के साथ में भी दो तीन लोग मिले हुए हैं जो आपके पार्टनर को डिस्टर्ब कर रहे हैं, ठीक है। किस कुछ लोगों के लाइफ में होगा आप मुझे बता सकते हैं, क्योंकि मुझे हंड्रेड परसेंट यहाँ पर ये आ, फील हो रहा है, ये एनर्जी पिक हो रही है कि इस लेडी के साथ में दो और ऐसे लोग हैं, कोई जेंट्स हो सकता है या कोई लेडी हो सकती है, पर यहाँ पर मुझे हंड्रेड परसेंट दो लोगों की एनर्जी पिक हो रही है कि कोई तो कोई तो दो पर्सन इस लेडी का सपोर्ट कर रहे हैं जिसके दम पर ये आपकी शादी को तुड़वा चुकी है, ठीक है, आपकी शादी को तुड़वा चुकी है, आपका जो प्यार था, आपकी जो फैमिली थी, उसमें इसने फूट डालने की कोशिश करी है, ठीक है, यही चीज़ मैं देख रही थी। और यहाँ पर है सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड, तो ये तकलीफ़ें तो दे ही रही है, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करवा रही है, बहुत ज़्यादा आपके पर्सन जो है बर्डन फील कर रहे हैं। टेन ऑफ सोर्ड्स, देखिए टू टाइम हमारे पास में ये टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड निकला है। कहीं ना कहीं ये लेडी आपके पर्सन को, ठीक है, बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रही है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है। वो ऐसी तकलीफ़ दे रही है कि आपके पार्टनर को फील नहीं हो रहा है, ठीक है। किस तरह की तकलीफ़ दे रही है उसको प्यार वाली तकलीफ दे रही है, उसका फाइनेंशियल भी धीरे धीरे लेती जा रही है, सब चीज़ें उससे छीनती जा रही है, पर आपके पार्टनर की आंखें जो है ना वो पूरी तरह से अभी भी बंद है, उसे दिखाई नहीं दे रहा है कि हाँ ये जो third party है मेरे आंखों पे पट्टी बांध कर मेरे साथ में एक गेम खेल रही है। दो लोगों, दो लोग हैं, दो लोगों की एनर्जी मुझे पिक हो रही है और हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो दो लोग हैं वो उस लेडी की कोई खास है या उस जेंट्स के कोई खास है, ठीक है। आप अपनी सिचुएशन से मैच कर लीजिए कि ये कौन है, क्या है और कौन सा व्यक्ति है जो आपके रिश्ते को तोड़ तो पहले ही चुका है, लेकिन अब third party के साथ मिलकर, ठीक है, third party के साथ मिलकर वो आपके पार्टनर का बिजनेस जो है उसे चौपट करना चाह रहा है, वो अपने नाम पे कराना चाह रहा है, उसकी प्रॉपर्टीज़ को लेना चाह रहा है। सबसे पहले तो मुझे फाइनेंशियल लग रहा है कि वो फाइनेंशियल पर बहुत ज़्यादा अटैक कर रही है और third party का यह कांड आप देख रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा दुख भरा है। मुझे तो लग रहा है कि ये third party जो है कुछ ना कुछ ऐसी प्लानिंग करेगी कि आपके पार्टनर अगर आपकी तरफ आते हैं तो ये third party जो है ना उनको कुछ हार्म भी कर सकती है, कुछ नुकसान भी पहुंचा सकती है, ठीक है। तो मुझे ये सिचुएशन दिख रही है। चलिए हम नाम देख लेते हैं। अगर इसमें आपको उस third party का नाम आता है, ठीक है, या आपके पार्टनर का नेम आता है तो ये रीडिंग आप रेजोनेट कर सकते हैं, ओके। चलिए हम कुछ इमेजेस निकालते हैं। प्लीज़ मदर यूनिवर्स बताइए यहाँ पर उस third party का नेम या फिर उनके पार्टनर का नेम, ठीक है। जो मेरे व्यूवर्स देख रहे हैं उनके पार्टनर का कुछ नेम या डेट ऑफ बर्थ आना चाहिए, ओके। एक बी यहाँ पे गिरा था, हम देख लेते हैं। चलिए इतने सारे निकल आए हैं। आर से, और हो सकता है आपका भी नेम्स हो, एनर्जी वाइस वर्सा हो जाती है कभी कभी। तो जो मैं रीडिंग के लिए ये इमेजेस निकाली हूँ, हो सकता है आप यहाँ पर बहुत प्यार से देख रहे हैं तो आपके भी इमेजेस यहाँ पर निकल आए हैं, ठीक है। ए सी, आप जानते हो तो आप पहचान पाएंगे कि third party कौन है, ठीक है। एच वी, अगर वीडियो पसंद आता है ना तो प्लीज़ लाइक कर दिया कीजिए और share भी कर दिया कीजिए, ठीक है। और जो लोग फर्स्ट टाइम channel पर आ रहे हैं channel को subscribe कर दीजिए। के ए है ना, ए टू टाइम आया यार, टू टाइम दिख रहा है मुझे। ए एच भी देखिए, एच भी टू टाइम है, ओके, एच भी टू टाइम है। डब्लू, डब्लू से कोई का नाम हो सकता है, एफ, एफ से हो सकता है, एन से हो सकता है किसी का नाम। एन भी रिपीट है भाई, आप लोग देखिए कोई दुश्मन आपका एन से ही नाम है उसका, ओके। और यहाँ पर ओ है, सिक्स, देखिए सिक्स नंबर आपके पार्टनर की डेट ऑफ बर्थ हो सकती है, या सिक्स सिक्स, देखिए सिक्स सिक्स की एनर्जी निकली है, डबल सिक्स आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है। आप गूगल पे सर्च कर लीजिए कि डबल सिक्स दिखने का क्या मायने है, मुझे यहाँ पर लग रहा है तो मैंने आपको बोल दिया है, ठीक है। ए ए वी ठीक है, देखिए यहाँ पर डबल रिपीट मैं बताती हूँ। ए थ्री टाइम्स आया है, वी टू टाइम्स आया है, एन हमारे पास टू टाइम्स आया है, ठीक है, और डब्लू भी हमारे पास टू टाइम आया है। देखिए यहाँ पर एन एन है और ये डब्लू, तो ये हो सकते हैं आपके पार्टनर के नेम्स या इमेजेस या आपका कुछ नेम्स हो तो आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है। I hope reading आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Bye bye.